Hi friends, PK studio Kota में एक बार फिर से आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मेरे पास है सोनी का MC 2500 नंबर कैमरा। फ्रेंड्स, मैं आज आपको दो मिनट में बताने वाला हूं कि आप ऑटो व्हाइट बैलेंस सेटिंग कैसे कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं मैं आ गया हूं यहां पर कैमरे की डिस्प्ले पे। यहां पर आप देख सकते हैं सबसे पहले आपको यहां पर व्हाइट बैलेंस ये बटन प्रेस करना है। जैसे आप व्हाइट बैलेंस का बटन प्रेस करेंगे, यहां पर आप देख सकते हैं आपको यहां पर केल्विन 15000 दिख रहा है। 15000 केल्विन पर यह कैमरा चला गया है। हमने एक बार व्हाइट बैलेंस का बटन पुश किया है। जैसे हम दूसरी बार पुश करते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑटो लिखा हुआ आ गया। यहाँ पर व्हाइट बैलेंस ए लिखा हुआ आ गया। ए का मतलब है ऑटो व्हाइट बैलेंस। जो एनवायरनमेंट है उसके अनुसार आपका कैमरा व्हाइट बैलेंस कैप्चर कर रहा है। और अगर आपको इस चीज में यह पता लगाना है कि अभी एनवायरनमेंट के हिसाब से केल्विन कितना चल रहा है, तो इसके साइड में एक बटन और है डब्ल्यू बी सेट। जैसे आप इसे प्रेस करेंगे तो आप यहां पर देख सकते हैं एनवायरनमेंट के हिसाब से 4400 केल्विन ये अभी ले रहा है। तो 4400 केल्विन अभी ये ले रहा है। थोड़ी देर बाद आप दबाएंगे, थोड़ा चेंज लोकेशन होने के बाद दबाएंगे तो आपको कुछ 4500 दिख जाए, 4600 दिख जाए, 5000 केल्विन दिख जाए। तो जब भी अगर आपको इसके बारे में आइडिया नहीं हो तो आप सीधा ऑटो बैलेंस ऐसे दबाइए, ये बी पे आ गया, ये नॉर्मल हो गया और ये केल्विन पे हो गया और ये ऑटो हो गया। तो इसे ऑटो करके आप Picture शूट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप इस कैमरे में ऑटो व्हाइट बैलेंस सेटिंग कर सकते हैं और केल्विन के बारे में भी डब्ल्यू बी पे सेट करके केल्विन के बारे में इस तरह से जान सकते हैं। आप देखिए यहाँ पर 4400 केल्विन आ रहा है। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।